কালকে কেন্দ্রীয় সরকার থেকে একটা বাজেট পেশ করা হয়েছে, তাতে বলা হয়েছে যে কেউ কেউ বলছেন এটা জনগণের স্বার্থে বাজেটটা পেশ করা হয়েছে, আবার কেউ কেউ বলছেন এটা মধ্যবিত্তদের সঙ্গে একটা বিশ্বাসঘাতকতা করা হয়েছে। আপনার মন্তব্য শুনতে চাইছি, আপনার ব্যক্তিগত মন্তব্য আমি শুনতে চাইছি এই প্রসঙ্গে।
দেখুন, মোদিজি বাজেটটা মোদিজি জানতে পারবে। এর মধ্যে আমি হিন্দিতে বলতে চাই इसमें बजट में ना और और यानी यानी कि सिटीजन के लिए कुछ नहीं रखा।
হ্যাঁ হ্যাঁ হিন্দিতে বলুন।
पहला बात, इनकम टैक्स में कोई छूट नहीं दिया, ना एजुकेशन के लिए कुछ किया। अब बोलता है कि साठ लाख आदमी को नौकरी देंगे, पहले बोला तीन करोड़ आदमी को नौकरी देंगे, जब टाइम आएगा तो बोलेगा साठ हज़ार आदमी को नौकरी दिया। तो मोदी जी का टीम है, मोदी जी का आदमी। अभी यूपी का इलेक्शन देखिए क्या होता है, यूपी का इलेक्शन के बाद हिंदुस्तान में कुछ बदलाव होगा।
আর এই যে মোদিজি বলছেন যে এটা টোটালি উনি দাবি করছেন জনগণের স্বার্থে, এই কথাটার সাথে আপনি কতটা সহমত হচ্ছেন?
अच्छा, एक बात हम बताना चाहते हैं मैडम आपको, आप किसी भी पब्लिक से पूछिए जो ये बजट हुआ है किसी पब्लिक का फेवर में हुआ या किसान का फेवर में हुआ? जो बोल रहे हैं हम किसान को देख के बजट रखा है, अब किसान जूम उड़ाएगा? एक बीघा ज़मीन के लिए किसान जूम लाए, ये उड़ाएगा, जूम उड़ाएगा, कैमरा जूम कैमरा लाएगा, दवा छिड़कने के लिए, बीज छिड़कने के लिए जूम से छिड़केगा। सब डिजिटल इंडिया, कोई डिजिटल काम नहीं हो पा रहा है। ना टैक्स में किसी को राहत मिला, ना एजुकेशन के लिए कुछ हुआ, ना सिटीजन के लिए कुछ सोचा और ना किसान के लिए कुछ सोचा। आम आदमी तो मर रहा है, जो गरीब वो गरीब हो जा रहा है और जो अमीर है अमीर हो जा रहा है। हिंदुस्तान किस रूट पे जा रहा है बोलना बहुत मुश्किल है मैडम। और ये जो लॉकडाउन लॉकडाउन कोई बोलता है लॉकडाउन फेक है, कोरोना फेक है, कोई बोलता है कोरोना है, कुछ समझ में नहीं आता। पब्लिक, हिंदुस्तान का पब्लिक परेशान है। ये कोरोना लेके, ये राजनीति लेके बहुत पब्लिक परेशान है। जो गरीब डेली कमाने खाने वाला बहुत परेशान है, किस तरीके से संसार चलाएगा इस सोच नहीं पा रहा। जो डेली कुआं खोदने वाला, जो पाँच सौ चार छः सौ रुपया रोज़ में लेबर का काम करने वाला लोग बहुत परेशान है। जो पैसा वाला है, देखिए पैसा वाला पैसा रोक कर अभी रखे हुए है कि हिंदुस्तान का नीति किस तरफ करवट बदलेगा, पैसा वाला फिर पैसा लड़ाएगा। मार्केट में पैसा कोई छोड़ने नहीं मांग रहा, कोई कारोबार अच्छा से हो, हो नहीं रहा है।
আপনাদের কংগ্রেসের একজন খুব বড় নেতা শশী থারুর, তিনি কালকে টুইট করেছিলেন, টুইট করে বলেছিলেন যে আজকের যে বাজেটটা পেশ করা হয়েছে সেটির জন্য পঁচিশ বছর আরও পিছিয়ে গেল আচ্ছে দিন। তো এই কথাটা আপনি কতটা সমর্থন করছেন?
হ্যাঁ, আমি তো শশী থারুর সমর্থন করছি, তো শশী থারুর সমর্থন করছি, लेकिन আমার বক্তব্য এটা तो शशि धरन जो बोला वो छोड़ दीजिए, आम आदमी से पूछिए, हम जो पढ़ा लिखा पब्लिक नहीं है उससे पूछिए कि जो बजट हुआ क्या बजट हुआ। और जो पढ़ा लिखा आदमी लोग है वो लोग से पूछिए, वो लोग भी बता देगा। वो लोग तो इसके बारे में उल्टा सीधा गाली देगा। कोई आदमी को इसमें राहत नहीं मिला, ना महिला को मिला ना पुरुष को मिला।
এই কিছুদিন আগেই মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় বাজেট নিয়ে বলেছে যে এটা হচ্ছে একটা Pegasus spin budget. Pegasus spin মানে উনি বাজেটটাকে পেগাসাসের সঙ্গে হয়তো কোথাও একটা কানেক্ট করে উনি বলেছেন এটা পেগাসাস স্পিন বাজেট। তো এইটা আপনি কি বলবেন এর প্রতিক্রিয়ায়?
देखो नहीं मैडम ममता ममता बनर्जी जी ने कहा, वो बड़ी नेता है, वो जो बोलेंगी ठीक ही बोलेंगी। और हिंदुस्तान का जो राजनीति और जो रूट जा रहा है वो बहुत गलत दिशा पे जा रहा है, अच्छा रूट पे जा नहीं रहा है। अब देखिए जहाँ तहाँ अरबों अरबों रुपया पकड़ा जा रहा है, कहाँ से आ रहा है सब मनी? नोटबंदी हुआ कि ब्लैक मनी सब निकल जाएगा, ये तो और अभी ब्लैक मनी तो नज़र आ रहा है, एक एक घर में कई कई सौ करोड़ रुपया पकड़ा जा रहा है। कहाँ से आ रहा है, किसका पैसा है? सिर्फ दिखा रहा पकड़ा रहा है, लेकिन उसका तहकीकात नहीं हो पा रहा है कि रुपया कहाँ का है, किसका है, कहाँ से आया। इस सब पे कोई गौर नहीं कर रहा। और जिसको परेशान करना है आईडी भेज दो, सीबीआई भेज दो, सीआईडी भेज दो, जो दिल करे भेज दो।
তাহলে আপনি মোটামুটি এই যে কেন্দ্রীয় সরকারের বাজেট তার মধ্যে একদমই সহমত পোষণ পোষণ করছেন না?
ना, कुछ ना, एकदम कुछ ना। अगर बजट किसी के लिए भी, कोई गरीब आदमी, आम आदमी के लिए, या रोजी जो बिजनेस करता है उसके लिए, या एजुकेशन के लिए, लड़का लड़की लोगों के लिए कुछ भी अगर अच्छा होता, आदमी बोलता चलिए हुआ, सिटीजन के लिए हुआ कुछ तो अच्छा होता। लेकिन ये तो बजट में कुछ समझ ही में नहीं आ रहा है, क्या बजट, खाली बजट हो गया, बजट हो गया। हर आदमी बजट से परेशान, हर आदमी इंतज़ार कर रहा था कि बजट में बहुत कुछ छूट मिलेगा, टैक्स में छूट मिलेगा, एजुकेशन के तरफ में छूट मिलेगा, किसान को कुछ छूट मिलेगा। लेकिन पांच राज्य में इलेक्शन है, लेकिन ऐसा बजट निकाला है कि मालूम हो रहा है कि अपने आप में वो सोच रहा हम छक्का मार दिया, और ऐसा नहीं हो कि बोल्ड हो जाए।
আমি একটা শেষ প্রশ্ন করব আপনাকে, সেটা হচ্ছে যে এই বাজেটে একটা জায়গায় বলা হয়েছে যে প্রতিরক্ষা, মানে আমাদের সীমান্তে যারা রয়েছে সেই প্রতিরক্ষা ক্ষমতাকে একটুখানি বেশি ত্বরান্বিত করার জন্য এই বাজেটটা আরও একটু সক্রিয় ভূমিকা পালন করছে। তো আমাদের যে সীমান্তের পরিস্থিতি সেটা তো একটু টলমলো, তো সেই পরিস্থিতিটাকে হয়তো ঢাকা দেওয়ার জন্যই কি কেন্দ্রীয় সরকারের এরকম একটা বাজেটের মধ্যে প্রতিরক্ষাকে নিয়ে এরকম একটা কিছু মন্তব্য?
ना देखो,
কি এর পিছনে রাজনীতিটা কি, আপনার কি মনে হয়?
देखिए मैडम, ये जो बॉर्डर का बता रहा है कि हमको बॉर्डर बहुत सील करना है, बॉर्डर पे काम करना है, ऐसा कुछ नहीं है। कितना बॉर्डर आप घेरिएगा, यहाँ बीघा बीघा बॉर्डर खाली है। कितना आप सेना दीजिएगा, कितना आप तार से घेरिएगा। आप बॉर्डर दिखा रहे हैं, जहाँ पर ही चीन कब्जा कर ले रहा है वहाँ कुछ नहीं बोल रहे हैं, चीन बढ़ते चला जा रहा है, वहाँ आप कुछ नहीं बोल रहे हैं। खाली आप बोलते हैं कि हम ई मिसाइल दिखा के डरा दिया, वो मिसाइल दिखा के डरा दिया। खाली मोदी जी का मीठा वक्तव्य अच्छा है, अभी तक का काम कुछ अच्छा नहीं है। पंद्रह लाख रुपया आएगा है सबका अकाउंट में, हमारा तो आज तक अकाउंट में पंद्रह रुपया नहीं आया, आप लोग अकाउंट में आया होगा? तो उनका बोलने का स्टाइल बहुत अच्छा है, लेकिन अभी तक का काम वो कुछ अच्छा नहीं कर सके। खाली वही राम मंदिर, वही हिंदू, वही मुस्लिम, twenty percent, thirty percent, eighty percent, यही चल रहा है। हिंदुस्तान को किस रोड पे लेके जाना है ये नहीं चल रहा है। बस हिंदू और मुस्लिम। पाकिस्तान का तो न्यूज़ में, डेली न्यूज़ में पाकिस्तान को ऐसा मार दिया, ऐसा ये कर दिया, ऐसा धमकी दे दिया, पाकिस्तान बर्बाद हो गया, फकीर हो गया। अरे हिंदुस्तान किस रोड पे जा रहा है उसके बारे में नहीं बोल रहा है। अपने देश के बारे में सोचो, पाकिस्तान के बारे में, पाकिस्तान क्या खा रहा है, क्या पहन रहा है, क्या सोच रहा है, क्या उठ रहा है, क्या बैठ रहा है, पाकिस्तान के बारे में सब बात कर रहा है। अरे अपने देश के अंदर में देखो, जो छोटे छोटे बिजनेसमैन लोग बेचारे लोग मर जा रहा है। यहाँ मोदी कंपनी नोट कमा रहा है, अदानी कंपनी नोट कमा रहा है, सब जो है वही लोग नोट कमा रहा है। और गरीब लोग और गरीब होते जा रहा है। आटा का दाम बेसी हो जा रहा है और टाटा का दाम कम हो जा रहा है। मोदी का वक्तव्य बहुत अच्छा है, बोलता है जो ना, जैसे कोई पेन उन धर्मतल्ला में बिक्री करता है ना, तो बहुत अच्छा स्पीच देता है। जो चूरन बेचता है, मंजन बेचता है, वो बहुत अच्छा स्पीच देता है। लेकिन वो तो मोदी नहीं बन सकता, तो मोदी भी बहुत अच्छा भाषण देता है। लेकिन मोदी को किस दिशा पे चलना चाहिए, किस तरीके से चलना चाहिए, वो नहीं चल पा रहा। आरएसएस जो बोल रहा है, आरएसएस का बात पे चल रहा है।
তার মানে আপনি একদমই বাজেটের অসমর্থন করছেন।
না, বাজেটে আমি সমর্থন করছি না। আর কেউ বাঙ্গালে পাবলিক তো কেউ সমর্থন করবে না। হিন্দুস্তানে ছড়ে দিন আপনি, পুরো হিন্দুস্তান কোনো জায়গাটা সমর্থন করবে না।